स्वपनवासवदत्तम इतिपाठ्यक्रमे भावताम उनह स्वागतम अस्विन व्याख्याने वयम स्वपनवासवदत्ते प्रयुक्ता नाम सूक्ती नाम विशय चर्चाम करिश्या महा अतहा अस्य व्याख्यानस्य सेर्शकम वर्तते स्वपनवासवदत्ते प्रयुक्ता हा सूक्ता यहा तत्र पुर्वस्विन व्याख्याने अश्माभी स्वप्नवासवदत्तस्य पात्राणाम परिचयह लब्धाह। तत्र अश्माभी द्रिष्टम यत केचन ताद्रिशाह अपी पात्र भूताह संती यत्र ये केवलं नामनईव स्मृताह संती महाकविना भासेन तेशाम मन्चे अवतरणं नकल्पितं। पुरूश पात्रेशु संती बहवाह तताईफ। स्त्री पात्रेशु अपी बहवाह संती तठापी अश्माभी कानिचित मुख्य पात्राणी एव अत्र परिचाहीताहनी तत्र नायकह उदयनहा, नायकह वासवदत्ता, पदमावती, यौगंधरायनह, विदूशकह इताह पत्रानी अश्मावि किन्चित विस्तरेन परिचाईतानी पूर्वश्मिνव्याख्याने अत चा अतीव संखेपेन भासस्य चरित्राशी वयंकर्शिष्ट्यम महा कवेह भासस्य नवपुन्यमपी अश्माभी ज्यातम ववता ज्यातम अस्ति यत उदयनहा एकहा अतीव कला प्रियाह राजा आशीत वासवदत्ता आपी अतीव सध्धर्म परायणा पति ब्रता महाराग्यी आशीत इत्तेवं सर्वं अश्माभी पूर्वश्मिन पाथे पठितम तथईव सुक्ति नाम प्रभाव आदेव नाटकम भवतु काभ्यम वाभवतु अतीव महत्यपूर्णं संजायते तत्रापी महा कवेह भासस्य महान अधिकारह वर्तते अतहा अत्र अस्मिन व्याख्याने भासस्य सुक्ति नाम विशय किंचित मार्गदर्शनं प महत्यम इति ज्याष्या महा तदन अंतरम स्वपनवासव दत्ते प्रयुक्तानाम प्रमुख सुक्ति नाम विवेचनम पि करिश्या महा अस्मिन स्वपनवासव दत्ते नाटके भासेन बहुविद सुक्ति नाम सार्थकाह प्रयोगाह कृताह सुक्ति प्रयोगात काभ्ये वन विशय सजीवता आयाती, तत्र परिपक्वता आयाती, काभ्यम तत सूक्ती नाम बलेन पुननताम, प्रवधताम, प्रामाणिकताम चा प्रापनोती। काभ्येशु धर्मार्थकाम मोक्ष विशयाहा आपी सूक्ती नाम बले नईव प्रति पाध्यनते। काभ्येशुचा सूक्ती रत्नानाम प्रयोग काउसलेन क्रति विशेशस्य महत्वम सरवथा व्रद्धिम गच्छती। तकाभ्यम नाट्यम वा लोकप्रियम भवती यत्र सूक्ती रतनानी प्रचुरतया प्रयुक्तानी भवन्ती। अनेयाद्रिष्ट्या श्वप्नवासवदात्तं नाटकं सरवथा सफलं सिद्धं नाटकं वर्तते अत्र नानावि विधाह सूक्तयह प्राप्यंते याभ्याह यथेष्टं ज्ञानं अस्माभी प्राप्तुम सक्यते कि मर्थं शूक्तिनाम अध्यायनं करणियं इति उच्यते चेत अत्र बदामह सूक्तिनाम अध्यायनेन अस्माकं जीवनं सत्यात्मकं भवती शिवात्मकं भवती सौंदरियात्मकंचा भवती यतहा अत्रैव सत्यं शिवं सुन्दरं पूरण तहा अभिव्यक्तं भवति बेदा नाम, पुराणा नाम, धर्मशास्त्रा नाम, रामायन आदी नाम चा जीवनोप योगिन्यहा सूक्त यहा महाकविना भासेन प्रियुक्ता हसंति वेदेशू, पुराणेशू, धर्मशास्त्रे, रामायने चा जीवनोप योगिन्यहा नाना सुक्त यहा प्रियुक्ता हसंति तथैव, महाकविया स्वब्योखारा नुभवेना धार्मिक, आद्ध्यात्मिक, भावतिक, शांस्कृतिक सूक्ती नाम यथा स्थानम वासव्या अद्यानें अश्मा कम ब्योहार ज्ञानेपी व्रधी भविष्यती अश्मा कम जीवनमिन शफल म्भविष्यती अतिव शंख्षेपेण अत्र वयं करिश्याम। इमाह सुक्त यहा नकेवलम मानव मुल्यानि पोशयंती प्रत्युत ससुख मयेन उपदेशेन दुख दावानल दगधान आधिदैविक, आधिभवतिक, आध्यात्मिक तापत्रई पीडितान जनान सुखिनह कुर्वंती. इमाह सुक्त यहा सहर्दय सामाजिका नाम सभासु रसधाराम प्रवाहितुम छमंते। एताभ्या सुक्ति भ्याहा निर्धनाहा संतोषं प्राप्नुवंती स्रमिकाश्चा सांतिम लभंते। वाककलाकुषलाह विद्वांसह स्ववचनेशु सुक्ति नाम प्रयोगेन विलक्षणाम रमनियताम उत्पादैतुम अरहंती। अतयेव प्रायह सर्वेयो महाकवयह सुक्ति भूशनेन स्वकवितावनितायाह अलंकारम कुरवनती। सुक्ति नाम श्लागाम कुरवन कश्चित कभी ही कथयती। यत सुक्ति नाम माधुरिय सविधे लजया द्राक्षा मलान वक्त्रा जाता। शरकरा पाशानतांगता सुधाचा भीत्या स्वर्गम्याता तथाचा उक्तमतेन। द्राक्षा मलान मुखी जाता शरकरा चास्मतांगता सुभाशित रसस्याग्रे बुधाभीता दिवंगताह एवमस्ती सुक्ति नाम महत्त्वं। अतह वयम सप्नमासवदत्तस्या प्रमुख सुक्ति नाम अध्यायनं तेशांचा संक्षेपेण विवेचनं अत्र करिश्यामहां। तत्र आदव लगु लगु शूक्ति सु भासेन कथम कथम अतीव गभीराणी तत्वाणी निहितानी संती इति अतीव गभीराणी तत्वाणी विन्यस्तानी संती इतिवयम एताशां सुक्ति नाम अध्यायनेन ज्यातुम्शक्णुमह अतचा आनंदानु भावम पी ते अनिर्ग्ञातानी दैवतानी अपी अवधूयन्ते अर्थात यदी कोपी न जानाती यदी अयम देवतास्ती तरही यपी तस्य सहाभमानं कर्थौव सक्षथ इतोही ज्ञात्वत देवस से अपमानंप कोपी न करोती इति बहु संव्यक शूक्तिः वर्तते गद्यमई इयं सूक्तिः वर्तते महा कविना भासे श्वप्नवासवदत्तम इतिनाटकस्य प्रतमांके इयं विन्यस्ता अत्र एवम घटनास्ति यत योगंधरायन हा उत्सारण परिभव खिन्नाम भीताम वासवदत्ताम अनेन वचनेन सान्त वयति यदा वासवदत्ता अवंतिकावेशमध्रित्त्तत योगंधरायन न सह मगध्राज तपोवने आसीत तत्र तदा राज पुरुषईह जनाहां उत्सार्यन तेस्मट इदमध्रिषत्त्तत सा योगंधरायन प्रश्ट्वती अपी अहमपी उत्सारणी याभविश्यापी तद अर्थाद विशिष्ट आनी अपी ती रस्क्रियंते। यदि नाव ज्यानम नास्ति तरही कोपी विशिष्ट जनोपी अपमानितह भवितुं अरहति। अत्रभवतीम अवंतिका रूपिणिम न कोपी महासेन पुत्रीम उदयन पत्नीम चा वासवदत्ते जानाति। भवती वासवदत्तास्ती इती कोपिनजानाती अते व भवत्याति रसकारोपी अनिर्ग्यात त्वाथ अत्रभवितुंशत्नोती अतः अत्रभवती धायरियम अवलंव्य मानाप्तु मानयोः विचारं तयजयतु अन्यठा कारे सिध् grenade न भविष्यति एवं अनिर्ग्यातानि दैवतान्यप्यवधू यंते इति उक्त्वा योगंधरायनाह वाशवदत्तायाह मनसी यह तिरस्कारभावाह आसीत तंभावं दूरी करोती एवं एव अन्यत्र कालक्रमेन जगताह परिवर्तमाना चक्रारपंग्ति रिवग अच्छति भाग्य पंग्तिही इति महाकवे भाशस्य सूक्तिही स्वप्न आसवदत्ते लभ्यते तत्र इयम सूक्तिरपी वस्तुताह प्रथमांक एव विद्यते अत्र सूक्त्यां योगं भाग्य चक्रम परिवर्तन शीलमस्ति यथा चक्र लग्न आरपंग्त्य हा अधस्तात उपरिष्ट्राच्या पुनह अधा आयांति गच्छंतिचा तथैव मनुष्याणां भाग्य पंग्तयोपी परिवर्तमानाह संति अतहा भवत्या दुखं नकारियं नचा नैराष्यं अ अनुह वितब्यं यदाभावती राज्यमहिश्ची आसित तद पदमावती शदिशमेव गमनं तयापी अभीष्टमा सित आरथात पूर्वम भवती यथा अध्यत्य याम पदमावती आगच्छंति यस्ति अनयास लगपुरुश्जा संति तथा भवती यथा अध्यत्य अवंतिका वेशम्धृत्व अमया सहास्ति अतहा भवत्याहा अपमानहा कथंचित भवितुम अरहति किन्तु कालांतरे भाग्योदये जाते यदा पुनहा भर्तु उदैनस्य विजया नंतरम भवती पुनहा तेनसा भविश्यति तदा पुनहा भवती यपी ताद्रिशिये भवितुम अरहति लोकस्य समय परिपाट्या परिभ्रवंति अद्रिश्ट परंपरा रथांग अवयव स्रेणिव ब्रजति एवं सहा योगंधरायणहा वासवदत्तायाहा मनस्तोशं करोति अन्यायका सूक्तिही तत्र लभ्यते प्रद्वेशो बहुमानोवा संकल्पात उपजायते प्रद्वेशो बहुमानोवा संकल्पात उपजायते अत्र ज्ञानोपदे सदात्री इम सूक्तिह वर्तते इम अपी स्वप्नवासवदत्तम नाटक अस्या प्रथमांकात अस्माभी अत्रचिता वर्तते अनया सूक्त्या योगंधरायणहा पदमावत्याम आत्मियतायाह निमित्तम समर्थयते सन्याशिवेशे प्रच्छन्नह योगंधरायणहा स्वतह विचारयती यद इयमेव पदमावती विद्यते या पुष्पक भद्रादिभी जयतिर्विद्भी महाराजस्य उदायनस्य भार्या भविता इतिकतितम अतेव एतस्याम मात्यस्य महती आत्मियता अनुहुएते सहा अत्र कारणम उद्घाटेन बदती यतोही अत्यधिका प्रीतिही अथवा अत्यधिकम आदरहा मानस कर्मनहा उत्पद्यते कस्यचित जनस्य कर्ष्पिन्ष्चि दपी जने वस्तुनिवा स्वमनो व्यापार आदेव रागहा व इरग्तिर्वा उत्पद्यते इति भावहा अत्यधिकम आत्र अस्यां पदमावत्यां मम यह बहुमाना वर्तते सहा संकल्प जन्या बहुमाना वर्तते अत्यधिकम अवश्यमेव महाराजस्य उदैनस्य पत्नी भविष्यति इतिमम विश्वासा अस्ति अग्रिमा सूक्ति अनया सूक्त्या पद्मावत्याह कांचुकियाह न्यासरक्षणस्य दुसकरत्वम उपस्था पयति। अन्या सूक्ति ही वर्तते धन्या सास्त्री याम तथा वेत्ति भरता पयति। भर्त्रिष्णेहात साहि दग्धाप्य दग्धा। इम सूक्ति ही स्वप्नवासवदत्तस्य नाटकस्य प्रफथमांकादेव अश्माभी अत्र समुद्रता। अत्र ब्रहमचारी वासवदत्तां प्रती वत्सराजस्य उदयनस्य द्रढ़ं अनुरागं प्रति पादेति। उदयनहा प्राणप्रियाम वासवदत्तां विना महत कष्टम अनुभवन अस्ति इति ब्रहमचारी उदयनहा सहवदति यत उदयनहा रात्रिन दिवं ताम सपत्नीम स्मरति। साइस्त्री नूनम धन्यभवति यस्याम दिवंगतायाम अपी पतिही ताम पुनह पुनह स्मरति। उदयनहा वासवदत्तायाम भ्रिशम स्निहति अतहा पदमावत्यासह विवाहा नंतरम अपी वासवदत्तां नभिस्मरतुं पारयति। ताम वासोदत्ताम स्मारम स्मारम उदयनस्य मनहा नितराम दुखा क्रांतम जायते। वासोदत्तायाम वत्सराजस्य अपारह सनेह वर्तते अतह वत्सराजस्य उदयनस्य अगाध सनेह अम्रिते न सिकता सा वासोदत्ता दगधा अपी अदगधा अस्ती अर्सात, मृतापी अमृतास्ती, मृतापी जीवितावर्तते यतोही यस्यकीर्तिहस्ती सायेवजीवति इती वचनेन भासाह साधयती यत वासवदथा अध्यापी सपत्युह प्रेम्नहा जीवन्ति वर्तते ताम तस्याह पति ही इस्मरति कीर्टयतिचा इती कृत्वा सादिवंगतापी अध्यापी जीवती इती अस्याह सूक्ते है अर्थाह वर्तते अन्या सूक्ति ही अस्ति अनतिक्रमणियों ही विधी अर्थात विधी ही भाग्यम कदापी अतिक्रमणियाह न भवती इयम पी गद्यमई सूक्ति ही वर्तते इयम पी महाकभी वासविरचितस्य स्वप्नवासवदत्तस्य नाटकस्य चतुर्थांके संकलिता वर्तते अस्याम सुक्तव भाग्यस्य अनुनलंगनियता प्रतिपादिता। विदूश कहा विरह व्यथितं वत्सराजं उदयनं धैर्यधारणाय बोधयती। उदयनहा अग्निदाहम्रतां वासवदत्तां स्मारं स्मारं भ्रसं रोधिती। विदूश कहा तम सान्तवयन निवेदयती भवान धैर्यमा कलेत। यतह विधिह अर्थाद दैवम अर्थाद भाग्यम अनतिक्रमनियह अर्थाद अनुलंगनियह भवती। असमासु कोपी अपी भाग्यस्य उलंगनम कर्तुम नशक्नोती। यत भाग्ये लिखितमस्ती तद प्रवस्यम भवती कछितम अपी वर्तते लिखितम अपी ललाटे को विहातुम समर्थाह इती। संसारस्य समग्रा क्रिया विधातुह नियमं आस्रित्य प्रवर्तते। कोपी विधातुह नियमान लंगहितुम नसक्नोती। संसारस्य प्रतेकम जने कदाचित सुख करह कद दुख करहवा प्रभावा भाग्यस्य भवति एव भवतह वासवदत्तायाः विरहा विधात्रा एव निश्चितह वर्तते विधेह विधानम ही लंगान योग्यम नभवती जातस्य प्राणिनो मरणम निश्चय नभवती अतह वासवदत्तायाह मृत्यु विशय भवता शोकह नकारियाह इति विदू सकष्य कथनस्य अभिप्रायाह वर्तते अन्यायेका अतीव महत्व पूर्णा सूक्ति वर्तते सतकारोहिनाम सतकारेन प्रतीष्टह प्रीति मुत्वादेति महा कविना भासेन प्रणीतस्य स्वप्नवासवदत्तमिति नाटकस्य चतुर्थांकाद अश्माभी इम सूक्ति संकलिता अत्र परस्परम सम्मानेन प्रेम ब्रिद्धी प्रतिपादी तास्ति विदूश कहा वत्सराजम उदैनम सूचेति यत मगधराजह भवंतम अग्रतह कृत्वा स्वमित्राणी साक्षात करतुम इच्छति अतह भवान मगधराजस्य प्रार्थनाम अवश्यम स्वी करोतु यतह सतकारह अर्थात समादरह ही अर प्रतिष्टह अर्थात स्वी करताह प्रीतिम अर्थात हर्षम उत्पादेती अर्थात जनेती बस्तु तह यदि कस्चित सम्मानम करोती तरही तस्य सम्मानह सम्मानेन स्वी करनिया है एवं नास्ति यत कस्चन अस्मानम करतुम आया थी वयं तस्य सम्मानम असम्मानेन अन्या सुक्ति ही वर्तते कातरा ये प्यशक्तावा नोत्साह स्तेशु जायते प्रायन ही नरेंद्रस्त्री अन्या सुक्ति ही उपदेश विभूशिता वर्तते महा कभी भाशाह सप्नवासवदत्तस्य नाटकस्य शष्ठांके एतद्वदति अस्याम सुक्त्याम महा सेनस्य कांचुकियाह उदयनम्प्रति उपदेशम करोति यत उत्साह वताम वीराना में राजसंपत्प्राप्ति ही अर्थात उत्साह वंताह ये वीराह भवंती तेसामेव राजसंपत्ति ही आयाती अन्ये साम उत्साह हीना नाम राजसंपत्ति ही गच्छती सराजानम कथेती यत सवभागेन उत्साहेन चा सत्रुना आरुनिना हरतम राज्यम पुनरपि भवताह अधीनम जातम भवताह उत्साह हीनाष्य भ्वंति तारशाम जनानाम पार्षे राजस्रीहि ननिवसति कदापी। किंतू ये उत्साह वंत advava di issue उदयनसदिशा धीरहवीराष्य भ्वंति ये रिपस्रीय हां पात्राणी भ्वंति多 लक्ष्मि阷ि भीरून निर्वलान उत्साह रहितांस्या जहा ती तांत्यक्तवा सा राजस्री ही सयमेवगच्षथी इति अत्र प्रतिपादय ती अताहा राजस्री सर्वदा उत्साह संपंणां वीरानेवपुनहपुनह आलिंग ती कांचुकियश्य कफनश्य अभिप्रायह वर्तते यत महताप् अर्थात पुनहा लब्धम राज्यम यदस्ति तस्य रक्षा भवद्भी करणियां अस्याह उत्साह वद्भी वीरईरेव निर्पलक्ष्मियाह उपभोगह कर्तुम पार्यते उत्साह ही नानाम निर्वलानाम उपनिसद्यपी करणा कृता वर्तते नायमात्मा बलहीनेन अभ्यायती तताहेव प्रभाविताहसन कदाचित भासह एताम सूक्तिम प्रनीतवान वर्तते अन्या सूक्ति ही अस्माकम जीवनस्य कमपी पक्षम पुरस्करोती कहकं शक्तो रक्षितुम्रित्युकाले रज्युच्छेदे के घटमधारेंती एवं लोकस्तुल्य धर्मो बनानाम काले काले चिद्यते रुहियते चा इतीवर्तते शूक्ति ही इयं सूक्ति ही सपनवास्वदत्त स्यनाटकस्य स्ठांके लभ्यते अत्र मॱ्थ्यो अनिवार्यत्त्तं प्रतिपारितमस्ति प्रियायाह वासवदत्तायाह वियोगेन व्यतितम राजानम समाश्वासयन कांचुकी यह कथेयति यथा रज्युच्छे देसति कलसा कूपे अवश्यमेवपतति तस्यरक्षणम कोपी कर्तुम नसकनोति भग्नरज्युम कलसम पतनात कहरोध्धुम्षकनोति अर्थात तद्वदेव मरणकाले समुपस्थिते म्रियमानम प्राणिनम नकोपी रक्षितुम् प्रभवति यथा कूपे घटाह रज्योह अधीनह तथाईव अस्मिन संसारे जीवह दैवाधीनह वर्तते अरण्यस्य व्रक्षानाम संसारस्यचा सभावस तुल्यह वर्तते इति महा कभेह भास से अभिप्रायाह यथा अर्यनरस्थाह व्रक्षाह जनेही पुनाह पुनाह छिद्यनते प्रतिदिनम छिद्यनते किन्तु पुनाह पुनारपी जन्म ग्रहनतिते अतो वासवदत्तायाह म्रत्तु विशह शोकह नक विधेयह यताह अपिनों म्रत्तु हु अवस् भावी मृत्युक्वाले समुपस्थिते नकोपी मिर्यवानम् रक्षितुम् छमते मृतस्य पुनरपी ध्रुवं जन्व प्रापनोती अतो नास्ति सोका वसरह एवं भासह असे संसारस्य नस्वरताम प्रतिपादित वान। एवं यद्यपी भासस्य सप्नवासोदत्ते अन्येसु चनाटकेसु सुक्ती नाम भाहुल्यम वरतते अत्र अस्माभी काश्चन प्रमुखाह एव सुक्तय हा पुरस्कृताह संती अन्याह सुक्तय हा भवत भी गरंथात अध्येतुम् शक्यंते अत्र अस्माभी सुक्ती ना नाम माद्यमेन यस्यकस्यापी महाकवेह रचना काल जैनी भवती तत्र रसश संचार भव Thomas सहा रचना सहरदयाना मनसी उत्प्रभावं उत्पादयतुम समर्थाभ Flint अतह शास्त्रेव भ्या लोकव्योहाराथ अन्य तस्या महाकवेह वचनानि सुउक्रित्य, प्रभावं वा स्विकृत्य सूक्ति नाम रचनाम कुरवंती। एतत सर्वं अत्र सूक्ति नाम विशय परिज्याय भवत भी सर्वई ही स्वप्नवासवदत्तम इतिनाटकस्य मूलग्रंथाह अध्यतभ्याह। भवंता जानन्ति यत सूक्ति नाम माध्यमेन कस्यचिदपी कवे है रचना काल जैनी भवती। तत्र लोकस्य व्योहारह सास्त्राणाम्च सिध्धानताह पदे-पदे आयांती। तान सास्त्रसिधानतान उपजीव्य कवी ही अश्मान स्ववाक्याही किमपी उपदिशती। येन सहर्दयाना मृदये सास्त्रस्य संचारह भवती। अताह सूक्ति नाम वलेन कस्यचित कवे है ये भावाह संती ते अस्माकम मनस्थ। स्थानम प्राप्नुवंति अतह भवत्भी अवस्यमेव एताशाम सूक्तिनाम पुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनापुनाप यतो ही महा कभीकालिदासह अतीव आदरेण अस्य नामक्रहणं करोती तथैव कौटिल्या दपी अयं प्राचीनह वर्तते नाना विध तरकैहि नैके विद्वानसह अस्य महा कभे भासस्य कालं पंचमं शष्ठम वासतकं क्रिस्टो पूर्वं स्थापयंती एवम अजमा भी दुतिये व्याख्याने शब्नवासवदर्थ अश्य प्रत्य अंकम नाथ्य वस्तु परिशीलीतं यद्यपी तत्र आशे संक्छे पहा तथा भवत भी प्रत्य अंकम ख़लूंके का नाथ्य वस्तु Прतीपादितं किम नाट्टे वस्तु प्रतिपाधितं वर्तते इती तत्र सुरुतं वर्तते एवं तरतिये व्याख्याने अस्माभी ज्यातं यत आत्र कानी प्रमुख पात्राणी संती अस्माभी तस्मिन प्रसंगे एतत ज्यातं यत कानी ची तादिशानी पात्राणी वर्तंते यत ये शा केवलं नामक्ग्रहनं महा कविना भाशेन खृतं अथचा कानिची ताजिशानी अपिपात्रानी वर्तं ते ये शाम नाल मोले खाहा कविना कृत अपर्त तत्र यद्यपी संति वहवाहा तथा पी अश्माभी केशांची देव प्रमुखाणां चरित्र चित्रणं किन्चित तत्र तेशु प्रमुखा वर्तते महाराज उदायनह यहा खलू अस्यनाटकस्यनायकावर्तते तथईववर्तते नायिका वासवधत्ता अन्यास्ती पदमावती तथाचा अन्यह वर्तते याउगंधराएणह पुनह विदू सकाः एवं एतेशाम केशांचन एव प्रमुख पात्राणां अस्माभी चरित्रचित्रणं अत्रग्यातं अन्येशाम चरित्रचित्रणं भवंतह तेशु तेशु ग्रन्थेशु ग्यातुम शक्नुवंति अत्वा तेशाम ग्रन्थानां तेशाम तेशाम ग्रन्थानां अध्या ज्यातुंशक्णुवंति भवतामस्वेशाम अथीव उपयोगी इदं ग्रंथ वर्तते सपन वाशवदत ताख्या अता भवत भी सहा ग्रंथा आवश्यंपटनियाँ भवता अथीव मनोयोगेन इदं व्याठ्यान सुरुतम अतीव मनोयोगेन एतस्तर्वं परिशीलितम अत बहुत आम समेशांक्रते मम हार्दिकाह धन्यवादाह